Good morning everyone, मैं सुधा स्वागत करती हूं आप सबका आपके अपने चैनल Tayari Online में। आज है 27 January 2021 और आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs को हम डिस्कस करेंगे। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब कर लें और साथ ही जानेंगे उससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा है, भारत का रिकॉर्ड तोड़कर स्पेस एक्स ने एक रॉकेट से कितने सैटेलाइट लॉन्च करने का रिकॉर्ड बनाया है? तो देखिए, भारत का रिकॉर्ड तोड़कर स्पेस एक्स ने एक रॉकेट से 143 सैटेलाइट को लॉन्च करने का रिकॉर्ड बनाया है। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर है। स्पेस एक्स किसकी कंपनी है? तो स्पेस एक्स जो है वह है एलन मस्क की कंपनी। किसकी है? एलन मस्क की। एलन मस्क जो है वह विश्व के सबसे धनी व्यक्ति हैं। अब देखिए इसने किसका रिकॉर्ड तोड़ा है? तो भारत का रिकॉर्ड तोड़ा है। भारत ने एक रॉकेट से 104 सैटेलाइट को लॉन्च किया था। कितने सैटेलाइट को? 104 सैटेलाइट को लॉन्च किया था एक रॉकेट से। तो इसका रिकॉर्ड किसने तोड़ा है? स्पेस एक्स ने तोड़ा है, जो एलन मस्क की कंपनी है। और देखिए टेस्ला भी एलन मस्क की कंपनी है। यहाँ पर यह भी जान लीजिए कि ये स्पेस एक्स कंपनी पुराने रॉकेट्स को रीयूज़ करती है और बहुत सारे सैटेलाइट्स को लॉन्च करती है। इससे खर्चा बहुत कम आता है। ये कंपनी सैटेलाइट को लॉन्च करने के लिए सिर्फ कितना लेती है? तो 10 लाख डॉलर लेती है। 10 लाख डॉलर लेती है। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखें। तो यहाँ देखिए, भारत के वर्ष 2017 में एक रॉकेट से 104 सैटेलाइट को लॉन्च करने का रिकॉर्ड तोड़कर अंतरिक्ष की दुनिया में स्पेस एक्स ने एक रॉकेट से 143 सैटेलाइट लॉन्च करने का रिकॉर्ड बनाया है। स्पेस एक्स अरबपति कारोबारी एलन मस्क की कंपनी है और टेस्ला भी एलन मस्क की ही कंपनी है। इससे पहले स्पेस एक्स ने एक साथ सबसे ज़्यादा 48 सैटेलाइट को अंतरिक्ष में भेजा था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग देश भर के कितने बच्चों को राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया? तो देखिए यह पुरस्कार दिया गया है 32 बच्चों को। ऑप्शन नंबर सी जो है वह इसका करेक्ट आंसर है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए देश भर के 32 बच्चों को राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखें। तो यहाँ देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए देश भर के 32 बच्चों को राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया। ये पुरस्कार असाधारण क्षमताओं वाले बच्चों को दिया गया है, जिन्हें इनोवेशन, Academics, sports, arts, cultural, social service, बहादुरी समेत अन्य क्षेत्रों में विशेष पहचान मिली है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, इक्यानवे इफ्फी के गोवा में समापन के बाद दिए गए गोल्डन पीकॉक अवार्ड्स में किस फिल्म ने बेस्ट फिल्म के लिए अवार्ड जीता है? तो देखिए, बेस्ट फिल्म का अवार्ड जीता है इनपुट द डार्कनेस ने। किसने जीता है? इनपुट द डार्कनेस ने जीता है। इफ्फी का फुल फॉर्म है भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव। इंग्लिश में हम इसे इस तरीके से लिखते हैं I F F I. I for international, F for film, F for festival of, I for India. International Film Festival of India, full form of IFFI. चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखें तो यहाँ देखिए, हाल ही में इक्यानवे इफ्फी के गोवा में समापन के बाद दिए गए गोल्डन पीकॉक अवार्ड में फेस्टिवल में डेनमार्क की फिल्म इनपुट द डार्कनेस, कहाँ की फिल्म है ये? तो डेनमार्क की फिल्म है इनपुट द डार्कनेस ने बेस्ट फिल्म के लिए गोल्डन पीकॉक अवार्ड जीता है। यह फिल्म वर्ल्ड वॉर टू पर बेस्ड है। यह फिल्म किस पर बेस्ड है? तो वर्ल्ड वॉर टू पर बेस्ड है। बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसने जीता है? तजू चुआन लियू ने। किसने जीता है? तजू चुआन लियू ने जीता है। इन्हें मिला है सिल्वर पीकॉक अवार्ड। तो चलिए अब हम इस अवार्ड से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखें। तो देखिए, भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव कब से कब तक मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है 16 जनवरी से लेकर के 24 जनवरी तक। और दुनिया भर के कितने फिल्म जो हैं वह इस महोत्सव में शामिल हुए हैं? तो देखिए, 224 फिल्मों को इस बार शामिल किया गया है। अब यहाँ देखिए, इक्यानवे भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव ने इस बार country in focus, country in focus में किस देश को चुना है? तो हमारा पड़ोसी देश बांग्लादेश को चुना गया है। यह भी ध्यान रखें क्योंकि यह भी मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, यह पूछा जा सकता है। I F F I को कब शुरू किया गया था? तो देखिए, इसे आरंभ किया गया था 1952 में। I F F I को आरंभ किया गया था 1952 में और यह महोत्सव हर साल गोवा में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, हाल ही में किस मंत्रालय ने आदिवासी प्रवासी श्रमिकों से संबंधित डाटा एकत्र करने के लिए श्रम शक्ति पोर्टल लॉन्च किया है? तो यह किसने किया है? तो यह किया है जनजातीय मामलों के मंत्रालय ने। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है।
चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखें तो यहाँ देखिए, जनजातीय मामलों के मंत्रालय ने हाल ही में आदिवासी प्रवासी श्रमिकों से संबंधित डाटा एकत्र करने के लिए श्रम शक्ति पोर्टल लॉन्च किया है। यह इस श्रम शक्ति डिजिटल पोर्टल डाटा अंतर को सफलतापूर्वक दूर करने में सक्षम होगा और प्रवासी श्रमिकों को भी सशक्त करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में भारतीय नौसेना ने थल सेना एवं वायु सेना के साथ संयुक्त रूप से कौन से युद्ध अभ्यास का आयोजन किया है? तो देखिए, नौसेना ने थल सेना एवं वायु सेना के साथ संयुक्त रूप से एम्फीमैक्स 21 युद्ध अभ्यास का आयोजन किया है। किसका किया है? एम्फीमैक्स 21। ऑप्शन नंबर फर्स्ट यानी ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखें तो यहाँ देखिए, भारत की तीनों सेनाएं, भारतीय नौसेना ने थल सेना एवं वायु सेना ने अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में संयुक्त रूप से जल, थल और नभ युद्धाभ्यास एम्फीमैक्स 21 का आयोजन किया है। किसका किया है यह आपको ध्यान रखना है, एम्फीमैक्स का। और इसमें तीनों सेनाएं शामिल हैं। कौन-कौन? तो जल सेना, थल सेना और नभ सेना यानी वायु सेना। इस युद्धाभ्यास का उद्देश्य अपने द्वीप क्षेत्रों की क्षेत्रीय अखंडता की रक्षा के लिए भारत की क्षमताओं का सत्यापन करना है। अंडमान और निकोबार यह एक केंद्र शासित प्रदेश है। चलिए इसके बारे में भी जान लेते हैं। तो अंडमान निकोबार की राजधानी है पोर्ट ब्लेयर। पोर्ट ब्लेयर इसकी राजधानी है। अंडमान निकोबार के गवर्नर हैं एडमिरल देवेंद्र कुमार जोशी। अंडमान निकोबार के गवर्नर कौन है? एडमिरल देवेंद्र कुमार जोशी। और अंडमान और निकोबार में कितने द्वीप समूह हैं? तो देखिए अंडमान और निकोबार में लगभग 572 छोटे-छोटे द्वीप हैं। कितने हैं? तो 572 ये द्वीपों की संख्या है अंडमान निकोबार में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, हाल ही में किसने गणतंत्र दिवस 2021 की पूर्व संध्या पर वीरता पुरस्कार पोर्टल का नया संस्करण लॉन्च किया है? तो किसने किया है? रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किया है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। ये है हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखें तो यहाँ देखिए, रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह ने हाल ही में गणतंत्र दिवस 2021 की पूर्व संध्या पर वीरता पुरस्कार पोर्टल का नया संस्करण किया है।
देखिए, ये है W W W dot gallantry awards dot gov dot in यह लॉन्च किया गया है। यह पोर्टल भारत के साहसी वीरता पुरस्कार विजेताओं के अमर योगदान को सम्मानित करने के लिए वन स्टॉप वर्चुअल प्लेटफॉर्म के रूप में कार्य करेगा। किसके रूप में कार्य करेगा? वन स्टॉप वर्चुअल प्लेटफॉर्म के रूप में कार्य करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, 26 जनवरी को पूरे विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो देखिए, 26 जनवरी को पूरे विश्व भर में अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस मनाया जाता है। कौन सा दिवस मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। और इस दिवस का आयोजन कब किया गया था यह भी जान लीजिए। तो अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस का आयोजन किया गया था 26 जनवरी उन्नीस सौ तिरपन, नाइनटीन फिफ्टी थ्री में। और यह किया गया था किसके द्वारा? यह किया गया था विश्व सीमा शुल्क संगठन के द्वारा, डब्ल्यू सी ओ के द्वारा यह किया गया था। डब्ल्यू सी ओ का फुल फॉर्म है वर्ल्ड कस्टम ऑर्गेनाइजेशन। और डब्ल्यू सी ओ के सदस्यों की संख्या कितनी है? तो देखिए, डब्ल्यू सी ओ के सदस्यों की संख्या है एक सौ उनासी, वन सेवेंटी नाइन जो है यह सदस्य हैं किसके? डब्ल्यू सी ओ के, यानी विश्व सीमा शुल्क संगठन के। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखें। तो यहाँ देखिए, 26 जनवरी को पूरे विश्व भर में अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस मनाया जाता है। यह दिवस विश्व सीमा शुल्क संगठन यानी डब्ल्यू सी ओ के गठन की स्मृति में मनाया जाता है। कब हुआ है इसका गठन वो तो मैंने आपको बता ही दिया, 26 जनवरी उन्नीस सौ तिरपन को इसका गठन हुआ था। इसके कुल सदस्य कितने हैं? तो देखिए एक सौ उनासी देश जो हैं इसके सदस्य देश हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, रियान क्राउसर ने ट्रैक लीग एयर टेबिले ए आर में बाईस दशमलव आठ दो मीटर थ्रो करके कितने साल पुराना इंडोर वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ दिया है? तो देखिए इन्होंने 32 साल पुराना वर्ल्ड रिकॉर्ड को तोड़ा है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। ये हैं रियान क्राउसर। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखें। तो यहाँ देखिए, अमेरिका के Olympic shot put champion Ryan Crouser ने हाल ही में ट्रैक लीग एयर टेबिले ए आर में बाईस दशमलव आठ दो मीटर थ्रो करके बत्तीस साल पुराना इंडोर वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ दिया है। उन्होंने अपने पहले ही थ्रो में रैंडी वॉन्स के उन्नीस सौ नवासी में बाईस दशमलव छः छः मीटर थ्रो के रिकॉर्ड को तोड़ दिया। उन्होंने तीसरे थ्रो में भी बाईस दशमलव सात जीरो मीटर दूर गोला फेंककर नया रिकॉर्ड बना दिया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, 26 जनवरी 1950 को भारतीय राष्ट्रीय ध्वज को कितने बंदूकों की सलामी दी गई थी? तो देखिए कितने बंदूकों की सलामी दी गई थी, तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है, 21 बंदूकों की सलामी दी गई थी 26 जनवरी 1950 को। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखें तो यहाँ देखिए, भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा 21 तोपों की सलामी और भारतीय राष्ट्रीय ध्वज को फहराने से भारतीय गणतंत्र दिवस का ऐतिहासिक जन्म हुआ था। हमारा संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था और इसीलिए हर वर्ष 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, ध्वज पर बने चक्र का प्रारूप कहाँ से लिया गया है? तो देखिए ध्वज पर बना चक्र का प्रारूप कहाँ से लिया गया है? पहला ऑप्शन हमारा है सारनाथ में अशोक के सिंह स्तंभ पर बने चक्र से लिया गया। दूसरा महात्मा गांधी के चरखे के पहिए से। तीसरा भागवत गीता में समय का संकेत करते हुए पहिए से, या चौथा इनमें से कोई नहीं। तो देखिए ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है, सारनाथ में अशोक के सिंह स्तंभ पर बने चक्र से लिया गया है ध्वज पर बना चक्र का प्रारूप। चलिए क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखें तो यहाँ देखिए ये हमारा है राष्ट्रीय तिरंगा और इस पर ये है हमारा ध्वज पे बना हुआ चक्र। और यह चक्र कहाँ से लिया गया है? तो यह चक्र लिया गया है सारनाथ से। देखिए इसका प्रारूप सारनाथ में अशोक के सिंह स्तंभ पर बने चक्र से लिया गया है। इसका व्यास सफेद पट्टी की चौड़ाई के लगभग है और इसमें 24 तीलियां हैं। कितनी तीलियां हैं? 24 तीलियां। और यह किस रंग का है? तो यह है नीले रंग का। तो आज का ये डिस्कशन यहीं समाप्त होता है। डिस्कशन आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके अवश्य सूचित करें। अगर आप हमें यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप हमें फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमें फॉलो करें। मिलते हैं नए दिन नए प्रश्नों के साथ। आप सबका धन्यवाद। Have a good day.